बच्चों, आज मैं आपको बहुत पुरानी एक कहानी सुनाऊंगी। तो हुआ यूं कि एक बादशाह जो बहुत रहम दिल था, लेकिन उसके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। बड़ी दुआओं मुरादों के बाद एक बेटा पैदा हुआ। नुजूमियों को बुलाया कि उसकी कुंडली खींचकर उसके मुस्तकबिल के बारे में बताया जाए। नुजूमियों ने कहा कि 17 साल की उम्र तक शहजादे को महल की चार दीवारी के बाहर ना जाने दिया जाए, इसकी जान को खतरा है। तो भाई 17 साल तक बेचारा शहजादा सिर्फ अपने महल के बाग के अंदर ही घूम फिर सकता था। उसको मालूम ही ना था कि बाहर की दुनिया कैसी है। जब शहजादा 17 साल का हुआ तो बादशाह ने बड़ा जश्न मनाया। शहर को खूब सजाया गया, चिराग रोशन किए गए, आतिशबाजियां छोड़ी गईं। अगले ही दिन शहजादा अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने लगा। जब अपने शहर की खूब सैर कर चुका तो बादशाह से कहा कि मुझे पूरे मुल्क में घूमने की इजाज़त दी जाए। ये सुनकर बादशाह बहुत घबराया, लेकिन शहजादा तो उससे पहले ही वादा ले चुका था। बड़े भारी दिल से इजाज़त दी और साथ ही कहा, सिपाहियों को और कुछ दोस्तों को अपने साथ लेकर जाना। मगर शहजादा इस पर राजी ना हुआ। उसने कहा कि वो खुद अकेला जाकर अपने मुल्क को घूम फिर कर देखना चाहता है। तो इस पर चारों नाचार बादशाह ने शहजादे को एक बेहतरीन घोड़ा दिया, बहुत सी अशरफियां थैलियों में रख कर दी और उसे खुदा हाफिज कहा। वो 2 महीने इधर उधर घूमता फिरा, जंगलों में, दरियाओं में। कई दिन उसे कोई आबादी नहीं मिली। एक दिन क्या हुआ कि दोपहर के वक्त एक पेड़ के नीचे कुएं के पास बैठकर घोड़े पर लटके थैले से पतीली और खिचड़ी की थैली उतारी कि खिचड़ी पका कर खा ले। इधर उधर से खुश्क लकड़ियां जमा करके आग जलाई, खिचड़ी पकाई। खाने के लिए बैठा ही था कि क्या देखता है, एक स्याह रंग का बिल्ला आया। उस पर एक 2 बालिश का आदमी बैठा था।
पतीली उठा हड़प से सारी की सारी खिचड़ी मुंह में डाल कुएं में कूद गया। शहजादा हैरान देखता रह गया। भूख के मारे उसका बुरा हाल था। उसने दोबारा खिचड़ी पकाई, लेकिन जो ही खाने को बैठा तो वही बौना फिर से नमूदार हुआ और बिल्ले पर से उतर खिचड़ी की देचकी पकड़ सारी हड़प हड़प करके खा गया और फिर बिल्ले पर सवार हो भागा और कुएं में कूद गया। शहजादे ने जो झुककर देखा तो उसे कुएं में सीढ़ियां नजर आईं। ओ देखा ना तो जल्दी जल्दी सीढ़ी से कुएं में उतरने लगा। पानी के करीब पहुंचा तो एकदम पानी खुश्क हो गया और एक दरवाजा खुला मिला, उसके अंदर दाखिल हो गया। सामने ही वो बिल्ला सड़क पर भागा चला जा रहा था। शहजादा भी इसके पीछे भागता रहा। सड़क एक बाजार के बीच में से गुजर रही थी। दोनों तरफ बड़ी शानदार दुकानें थीं। दुकानों में ग्राहक और दुकानदार सभी जैसे पत्थर के हों। सड़क पर चलते हुए लोग एक जगह पर जमे खड़े हैं। घोड़े, टट्टू, खच्चर और कुत्ते, बिल्लियां सभी पत्थर बने एक जगह खड़े हैं। शहजादा बिल्ले पर सवार बौने के पीछे भागता जाता और सोचता कि इस शहर में इंसान, जानवर सबके सब पत्थर के कैसे बन गए। ये सब जादू का कारनामा मालूम होता है। बिल्ले पर सवार बौना एक महल के फाटक में दाखिल हुआ। शहजादा भी पीछे पीछे रहा। बिल्ले पर सवार बौना जैसे ही कमरे में गया, वो आंखों से ओझल हो गया। शहजादा हैरान कमरे में खड़ा था कि अचानक उसे साथ वाले कमरे से कुछ आवाजें आना शुरू हुई। गौर से सुना तो कोई कुरान मजीद पढ़ रहा था। उस कमरे में गया तो क्या देखता है कि कमरे के कोने में जानमाज पर एक जवान हसीन मर्द बैठा कुरान पाक जोर जोर से पढ़ रहा है। शहजादा वहीं करीब दो जानों होकर बैठ गया कि जब ये कुरान पढ़ना ख़त्म कर लें तो वो इनसे सारी बातें पूछे।
कुछ देर बाद वो जवान खड़ा हुआ, जाए नमाज तह की तो शहजादे ने आगे बढ़कर सलाम किया और पूछा, जनाब, मैं एक परेशान हाल भूखा प्यासा मुसाफिर हूँ। फिर शहर में दाखिल होने का किस्सा सुनाया, मगर आप फरमाएं कि वो बिल्ला और बौना जो इसी कमरे में घुसे थे किधर को गए और आखिर वो हैं कौन? सारे शहर के लोग पत्थर क्यों कर बन गए हैं? वो नौजवान यूं गोया हुआ, मैं इस शहर खामोशा का बादशाह हूँ। मैं परिस्तान की एक हसीन शहजादी से शादी करना चाहता था। मैंने उससे शादी करने को कहा, वो मेरे साथ खुशी खुशी यहाँ आ तो गई, मगर शादी करने की एक शर्त रखी कि वो बाग की एक दीवार पर बैठ जाएगी, लोगों को बाग में लाकर पूछेगी कि ये औरत कैसी शक्ल सूरत की है। जब तक कोई उसको खूबसूरत ना कहेगा वो इनको पत्थर का करती रहेगी। आप भी अब मेरे पास आएं और इसको देखकर बताएं कि क्या ये खूबसूरत है। वो नौजवान शहजादे को बाग में लेकर आया। सामने दीवार पर एक भुतनी बैठी थी, पाँव जमीन तक लटके हुए, काली भजंग, दांत एक एक बालिश के मुंह से निकले हुए जैसे सींग हों, गोल गोल सुर्ख रंग की आंखें जो बाहर को निकली पड़ती थीं और लंबी जबान लप लप करती हुई मुंह के अंदर बाहर होती थी। इस भुतनी को देखकर शहजादे की घिघी बन गई। एक मिनट खड़ा सोचता रहा कि नौजवान से कहे तो क्या कहे। फिर बोला, जनाब, मैंने तो आज तक इतनी खूबसूरत लड़की न देखी न सुनी। वाह वाह, क्या हुस्न है। होंठ गुलाब की पंखड़ी और दांत मोती जैसे, रंगत सुर्ख सफेद, आंखें तारों की तरह दमकती चमकती। वाह, खुदा की शान है। शहजादे के ये जुमले सुनते ही भुतनी तो एक हसीनो जमील शहजादी बन गई। नौजवान ने दौड़कर शहजादी का हाथ थाम लिया और फिर नौजवान शहजादे के पास आकर उसके गले लग गया और बेहद शुक्रिया अदा किया कि आपने इस हुलिये में देखकर शहजादी को खूबसूरत कहकर इसकी शर्त पूरी कर दी। यूं मुझे दुनिया की हर खुशी हासिल हो गई।
नौजवान ने शहजादे का बहुत शुक्रिया अदा किया, कुछ दिन उसे अपने यहाँ मेहमान रखा और फिर बड़े ही शान से उसे रुखसत किया। तो बच्चों क्या समझे? ये समझे कि कोई भी इंसान ख्वाह दिखने में कैसा ही क्यों ना हो, उससे नफरत नहीं करनी चाहिए। हर इंसान खूबसूरत होता है।